नमस्कार एटोजेट डिशष उश्याक और जानी में आप सब का स्वाकत है आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर कहने जा रहे हूँ बेसन रवा की इटली यानिकी बेसन सूजी की इटली ये इतनी सूफ्ट और इतनी टेस्टी लगती है ना बनाने में पे काफे सिंपल है आप हमेश्वे सूजी की तो इटली खाते ही रहते हैं कभी ये भी ट्राइ की जाए कोई भी चटनी या सांबर के साथ या दाल के साथ बहुत ही बहतर ही लगती है बनाना भी सिंपल है चली शुरू करते हैं उसके लिए मैंने एक बाहुर ले लिया और इसमें मैं डाल र अधा कप दही डालेंगे स्वात के अनुसार नमक अधी चोटी चमच हल्दी पाउडर एक कप मैंने पानी डाल दिया है और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे देखिए मिक्स करने के बाद एक और कप मैंने इसके अंदर पानी डाला है टोटल मैंने इसके अंदर दो कप पा तो आपको अच्छे से मिक्स करना है ताकि कोई भी लंप्स ना रहे जाए और इस तरह से हो जाएगा बेटर और इसे ढखकर हम रखेंगे 15 से 20 मिनट के लिए कम समय है तो आप 10 मिनट भी रख सकते हैं जब तक इसे हमें रखा है हम टाइम वेस नहीं करेंगे दूसरी सेट दे यहां पर इटली स्टेंड मैंने ले लिया है इसको देखें इस तरह से खूनने के बाद इस पर हम बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा से तीड लगा लेंगे तो यहां पर देखें आप हाथों की मदद से भी लगा सकते हैं और ब्रश की मदद से भी उसके बाद यहां पर 15 से 20 म हो गया लगबग तो डखन को हटा कर बेटर को एक बार मिक्स कर लेना है और अब इसके अंदर में डाल रहे हूं बेकिंग सोडा आदी छूड़ी चमच आप एक इनो का पैकेट भी डाल सकते हैं हरा वाला यहीं कि ग्रीन वाला और इसके उपर हम एक चमच पानी डालेंगे और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे तो यहाँ पर इस तरह से मैंने मिक्स कर लिया है और यह बैटर बन कर तयार है अब जो हमने यह इटली का मोल्ड था उसमें तेल ग्रीस करके रखा था एक एक करके सारे मोल्ड में हम देखे इस तरह से यह इटली का बैटर डालते जाएं के सांचा ले लिए इसमें भी बैटर डालते जाएंगे और एक ही बार में यह सांचे में बीस यानि के 20 इटली बन जाती है तो इस तर से हम यह मोल्ड यानि के सांचे को अच्छे से देखे बंद कहलेंगे उसके बाद यहां पर पानी गरम करने रखा था वो भी अच्छे से ह हो गया है तो ढ़कन को अटा कर यह मोल्ड रख दे इसे ढ़कर 10-12 मिनिट के लिए स्टीं पर रखे यानि के 10-12 मिनिट के लिए बाफ पर रखे उसके बाद आपको इसे चेक कर लेना है ढ़कन को अटाकर अगर चाको यानि की नाइफ एकदम क्लियर निकल रहा है समझ देखे अगर आप तुरंट निकालते हैं तो इसे दो बाते होगी एक तो यह आदी हदूरी निकलेगी दूसरी बात नीचे से यह पूरी चिपक जाएगी और अच्छे से बिल्कुल भी यह लिकलेगी कभी-कभी तो यह टूट भी सकती है और अगर थंडा करके निकालेंगे तो अच्छे से यह इसका जो शेप है उस हिसाब से यह निकलेगी और यह बनकर तैयार है देखे कितनी बढ़िया लग रही है और जैसे कि मैंने आपको कहा कि यह बेसन सूजी की इटली है ऐसे अब कोई भी चटनी कोई भी सामबर यह दाल के साथ ले सकते है एक तम सॉफ्ट एक तम बहुत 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 ही टेस्टी थी तो ट्राइ कीजिए और जाते जाते मेरे चैनल को सस्क्राइब करना बिलकुल ना भूले आज के लिए बस इतना ही थांक यू फॉ पॉच्छेंग